दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों अभी अभी एक दोस्त ने सवाल पूछा है कि ऐसा hair shampoo बना के दो कि जनाब ना डबल है ना स्ट्रांग हेयर हो जाए, ठीक है ना, डबल hair growth हो जाए। ये दोस्त ने सवाल पूछा है अभी अभी एक घंटा पहले, ठीक है ना। आज सोच रहा था यार अभी एक हफ्ता छुट्टी करूँगा, बहुत सारे वीडियोस आ गई हैं, अपलोड हो चुकी हैं, मगर दोस्तों की मोहब्बत है, क्वेश्चन पूछ पूछते हैं कमेंट्स में, कमेंट्स का कमेंट्स लिखते हैं, तो फिर दिल कहता है यार मैं उस पर वीडियो बनाऊं ताकि हम सब सीख जाएं, सब इस रिसर्च रिसर्च वर्क का हिस्सा बने, ठीक है जनाब। देखो दोस्त, सबसे पहले तो हमारे एजुकेशन का जो यहाँ इंडिया, Pakistan, अफ़गानिस्तान में ये है कि बच्चे को हम तालीम दिलाते हैं first year inter, BA, BSc, B com, total ही गवर्नमेंट की नौकरी के लिए तालीम देते हैं, नौकर बनने के लिए। कारोबार की तालीम हमें नहीं मिलती, ठीक है। कोई कोई बंदा हम हम जैसा सरफिरा इस पूरे निज़ाम से बाइकाट करके, चैलेंज करके, नौकरी के दौरान, बड़ी नौकरी थी, बड़ा ऑफिसर था, तीन साल छुट्टी लेके मैंने क्रेप के लिए जंगलों में धक्के खाए, समंदरों में धक्के खाए, लेदर इतना बदबूदार काम है, उसमें तीन साल मेहनत की, सीखा, ठीक है ना। वो कोई कोई होता है, जुनून है। आज भी कोई लालच नहीं, न मुझे washing powder <laughs> बेचने की, न hair shampoo की, तो मैं प्रोडक्शन लेके ही नहीं आया हूँ। तो जनाब अली, सबसे पहले मैं बता दूँ, जब हम पुराने ज़माने में हमारी औरतें सरसों का तेल लगाती थी ना, हफ्ते में एक मरतबा, ठीक है, उस वक्त तो shampoo नहीं था तो उसके बाल मजबूत थे। आज hair shampoo तो है मगर हम सरसों का तेल नहीं लगाते। यकीन कर हमारी औरतें मक्खन भी लगाती थी, मक्खन बच गया सर पे लगाया, ठीक है ना। तो मैंने जो लेदर में सीखा, पहले बताया तीन साल इतनी मेहनत की, इतनी मेहनत की, इतनी मेहनत की, आप यकीन करो कोई ये नहीं समझता कि ये यार ये गजेटेड ऑफिसर है। लेबर के साथ बैठना, उठना, मरना, यकीन करो हम लेब लेदर के काम में वो करे में इतना घुस गए थे। फिर बेचारा मेरा दोस्त जो है ना, जो पार्टनर था कंवर फुरकान अली, वो मेरा उस्ताद भी था, वो बेचारा फिर 2000 में 2000 में तकरीबन बीमार पड़ गया। तो बीमार तो शुरू से था काफ़ी, दो साल पहले ही इन समंदरों में रह रह के। तो मैं दो सौ उन्नीस सौ अट्ठानवे में उसका उस्ताद को रिक्वेस्ट किया, उस्ताद मुझे छोड़ो जाके मैं अपनी ड्यूटी ज्वाइन करूँ।
मैं सर्विस ज्वाइन की, फिर भी उस्ताद के साथ लगा रहा, जो चीज़ थी मैंने उसको दे दिया। बहरहाल वो बेचारा फोत हो गया, नहीं तो मैं नौकरी में वापस नहीं आता। उसी धंधे में लगे रहते लगे रहते, हो सकता है मैं भी मर जाता। केकड़ा पहले फेंकते थे समंदर में हमारे जो फिशरमैन है, हमने उनको पकड़ना सिखाया, चाहे ना बैंकॉक से उस्ताद लेके आए, फिर ये बिजनेस था, अब अरबा रुपये कमा रही है। अब आइए hair shampoo में डबल ग्रोथ कैसे होनी चाहिए। ये देखो, ये देखो, ये मेरी स्किन है, ठीक है। इसके तीन लेयर है, पहले भी बता चुका हूँ। एक लेयर नीचे, एक लेयर बीच में, वो ऊपर वाला ये लेयर देखो, यहाँ बाल नहीं है, खाल ना लूज है। यहाँ बाल है तो खाल की आप तस्वीर देखो, जमी हुई है, मोटी है, ठीक है ना। यहाँ बाल नहीं है, लूज है। इस स्किन को एक तो ऑयली चाहिए और ग्रीसी चाहिए, केमिकल हो, मक्खन हो, आपका क्रूम हो या आपका ग्लिसरीन हो, ठीक है। जब हम लेदर में खाल, बेहतरीन खाल, लेदर में ज़ाहिर काम कर रहे थे, जिस लेदर में हम ऑयल भी डालें, एंटी बैक्टीरिया केमिकल्स भी डालें, मगर अगर क्रूम नहीं डालते थे तो वो थर्ड क्लास की के खाल कहलाती, क्योंकि उसमें वो जान नहीं थी, वो क्रूम नहीं था, वो ताकत नहीं थी, वो एनर्जी नहीं थी। उनके सेलों में उनमें ना वो, वो ना वो फूलापन नहीं था, डबल रोटी की तरह सूजी नहीं हुई थी, ठीक है। तो उसको जनाब मजबूत करने के लिए, स्ट्रांग करने के लिए खाल को हम क्या डालते थे, हम डालते थे क्रूम। अंडरस्टैंड? एक बात यहाँ तक। अब आइए जनाब हम hair shampoo पे। जो औरतें जो औरतें हफ्ते महीने में या पंद्रह दिन में एक तो सरसों का तेल लगाती हैं, एक चीज़, और सादी ग़िज़ा खाती हैं। यहाँ तो सारा दिन होटल पे जनाब होटलिंग हो रही है, बर्गर है, छोले हैं, हलीम है, उसी पे गुजारा है, तो फिर वो नहीं। जो वो औरतें सादी खुराक खाती हैं उनके लिए hair shampoo वो बेहतरीन है जिसमें ग्लिसरीन है, जिसमें ग्लिसरीन है। अब आइए अपनी रेसिपी पे, ठीक है। अब इसको हम हटाते हैं। बाबा तू जा इधर, एक सेकंड में इसको बीच में ले। जिस hair shampoo में ग्लिसरीन वन परसेंट से ज़्यादा होगी पीजी वन परसेंट हो गया, P Q seven two percent होगा, वो बेहतरीन hair shampoo है। शर्त ये है कि इन केमिकल्स में मिलावट ना हो। ये क्या करता है ग्लिसरीन? ग्लिसरीन जब हम इसमें डालते हैं तो ये स्किन को, स्किन के जो बीच वाला लेयर है उसको मजबूत करता है। बीच वाले रेल को लेयर में का हिस्सा बन जाता है। बीच वाला लेयर गोंद नुमा है, मिल्की कलर है। वो ऊपर वाली ये जो लेयर है, ये सोराख वाली, इसको वो जो नीचे वाली भूसे की तरह मोटी लेयर है उसको जोड़ के रखता है। तो ग्लिसरीन बीच वाले लेयर को मजबूत करती है। खुद क्रीमी लोशन या क्रीमी जो एक उसमें केमिकल पड़ा हुआ है, वो केमिकल क्या है, ये कोकोनट ऑयल है, ठीक है ना, बेसिकली। तो वो जनाब वहाँ उसके जड़ में जाके, इन बालों के जड़ों से अंदर जाके उस बीच वाले लेयर को मजबूत करती है। डैमेज है, कहाँ टूटा हुआ है, फूटा हुआ है, उसको मजबूत करती है। तो आपके ये बाल बहुत ही मजबूत हो जाते हैं। अब आई समझ बात आई। सिर्फ ऑयल लगाने से आपके बाल मजबूत नहीं होते, सिर्फ जनाब अली ग्लिसरीन लगाने से आपके बाल मजबूत नहीं होंगे। दो चीज़ें हैं, एक तो ऑयल डालो ताकि इन सोराखों में चीज़ जाए, गंद पैदा हो, ठीक है ना। फिर जनाब ग्लिसरीन डालो ताकि उन गंद को बाहर निकाल के वो खुद एक हिस्सा बन जाए बीच वाले लेयर का। बीच वाला लेयर ज़रख़ेज़ है, जैसे हम हल चलाते हैं, ज़मीन ज़रख़ेज़ है तो फसल बेहतरीन होगी। बीच वाला लेयर ज़रख़ेज़ है तो आपके बाल भी ये मजबूत होंगे। ये खुदा का एक निज़ाम है, एक सिस्टम है, ये सफाई का। एक सेल मुर्दा होता है, दूसरा यहाँ ज़िंदा होता है इस स्किन में। तो जनाब आली, जिस ये मेरी जो रेसिपी है, देखो मैं ना कोई लालच नहीं, मैं आपको डिग्रेड भी नहीं कर रहा, मैं आपको सिखा रहा हूँ। मेरा कारोबार नहीं है, washing powder की factory बंद करके बैठा हुआ हूँ, क्योंकि मुझे मार्केटिंग नहीं आती, मुझे झुकना नहीं आता इंसानों के सामने। किसी वो बड़े होल सेलर के सामने झुक जाऊँ, ये मुझसे लो, ये मैंने पैंतीस साल सर्विस में भी नहीं किया, पैंतीस साल ही सर्विस में लड़ता रहा, झुका नहीं किसी के सामने। झुका हूँ तो सिर्फ रब के सामने झुका हूँ। उसकी वजह बताता हूँ, फिर मैं बताता हूँ। एक सेकंड, ये मेरी अपनी ज़िंदगी में मैंने किताब लिखी है, मुंहिंजी ख्वाहिशनि जी आख़िरी स्टेशन, यानी मेरी ख्वाहिशों का आखिरी स्टेशन, वो मेरे पोते, ठीक है। ये पोतों के पीछे वाली तस्वीर भी दिखा देता हूँ, ये देखा, मेरी ख्वाहिशों की आखिरी स्टेशन, ये मैंने किताब लिखी है।
ठीक है। मेरा बाबा जो मेरा हेड मास्टर भी था, उस्ताद भी था, पांच क्लास उसने पढ़ाई। उसने नसीहत की थी, ज़िंदगी भर वो मैंने साथ रखी। पाँच पाँचवीं क्लास का स्टूडेंट था वो। हर किताब में वो नसीहत लिखता हूँ, वो आपको भी सुनाता हूँ। बाबा ने कहा, हाँ, ये इंतसाब भी मैं उसी के नाम लिखता हूँ। ये किताब मैं अपने वालिद साहब के नाम करता हूँ, खान मोहम्मद katpar, जिसने मुझे मेहनत, खिदमत और ग़ुलामी से नफ़रत और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के सामने इबादत करने के सबक पढ़ाए और याद कराया, और मैं याद करता ही चला गया। ज़िंदगी इस तरह गुजारी, किसी को साइंस ही नहीं की, इसलिए मैं मार्केटिंग में फेल हो गया। ये किताबें हैं, ये मेरी दुनिया है, घर वाले सारे तंग, देखो पूरा बेड भरा हुआ है, ठीक है, उठना बैठना ये तो मेरी जान। बात चलिए hair shampoo की, बात चलिए उठना बैठने का, खुराक का। खुराक में अगर हमारे पास जनाब नमक ज़्यादा है, छोले हैं, तो ये स्किन को जनाब क्या परवरिश होगी। नीचे वाला जो लेयर है मोटा सा, वो तो तब प्रोटीन पैदा करेगा ना जब अच्छी और सादा खुराक खुराक दोगे। ये सारे अमल दखल अगर पूरे हैं तो ग्लिसरीन बेहतरीन काम करती है। आप बराए करम इस hair shampoo की चीज़ को बनाओ। ये मैंने इस्तेमाल किया घर में, सब बच्चों में, जो हमारी औरतें हैं, सब ने कहा अब ये ख़त्म हो जाए तो सारी चीखती बना के तो बाल टूटते हैं। ज़ाहिर है एज है मेरी वाइफ की सिक्सटी थ्री है, आप यकीन करो आज दो चार महीने नहीं बनाया वो चीखने लगी कि आधे बाल मेरे गिर गए। जब ये बना के दिया तो फिर बाल फिर मजबूत हो गए। क्यों? उसमें ग्लिसरीन है। क्यों? उसमें पी जी वन है, ग्लिसरीन है। ये क्या है? स्किन को रिपेयर करता है, सॉफ्टनेस भी लेके आता है। ये स्किन में पीजी जो है वो कूलिंग कंपाउंड है, जो ना स्किन में जलन है, स्किन में ना वो सुकून नहीं है, उसको ये सुकून भी लेके आती है। पी क्यू सेवन ये जो बालों को ये टूटना है ना, उसको मजबूत करता है। ये तीन केमिकल आप ये दस किलो पाँच किलो बनाएं सिर्फ, ठीक है ना, पाँच किलो बनाए, फिर अगर मुझसे सवाल पूछोगे पूछेंगे तो बेहतरीन रहेगा। बनाओ, घर में इस्तेमाल करो, मेरा कोई कारोबार नहीं है, कोई लालच दोस्तों में नहीं है। अल्लाह सबको खुश रखे, सलामत रखे। मेरे ये चैनल को सब्सक्राइब करो और अच्छी अच्छी भी क्वेश्चन पुटअप करो ताकि मैं मजबूर हो जाऊं कि मैं एक और वीडियो बनाऊं। आप दोस्तों की बड़ी मेहरबानी। खुदा हाफिज़।